Hello everyone, myself Khan Yasmin from Global Teachers Academy. आज का जो हमारा टॉपिक है वो Cardiac Physiology है। देखिए, जब भी किसी भी पार्ट की फिजियोलॉजी को अंडरस्टैंड करने से पहले आपको जो होता है उसकी एनाटॉमी को समझना होता है, ठीक है। जब आप कार्डियक के बारे में, हार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं तो सबसे पहले आपका जो हार्ट है, ह्यूमन हार्ट की अगर हम बात करें तो वो मायोजेनिक इन नेचर होता है, कंप्लीटली मस्कुलराइज्ड होता है जो कि कार्डियक मसल से बना हुआ है, ठीक है। अगर हम उसकी लोकेशन की बात करें तो ये चेस्ट के एकदम सेंटर पोजीशन पे प्रेजेंट होता है, बिटवीन द लंग्स प्रेजेंट होता है, ठीक है, और स्लाइटली टिल्टेड होता है टुवर्ड द लेफ्ट, बट कुछ ऐसे रेयर केसेस भी देखे गए हैं जहां पर इसकी जो टिल्टिंग है वो राइट साइड में भी हुई है, ठीक है। अगर आप बात करें कि हमारे केस में डबल सर्कुलेटरी और क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम भी पाया जाता है, वो कैसे पाया जाता है, तो एनाटॉमी को समझते समझते ही हम चीजें को समझेंगे। अगर आपको पता है कि जो ह्यूमन हार्ट है वो फोर चैम्बर्ड होता है। फोर चैम्बर्ड क्यों है? क्योंकि अगर हम बात करें तो ये वाला जो पोर्शन आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये जो पोर्शन है इसे एट्रियल पोर्शन हम कहते हैं, जिसको डिवाइड किया गया है एक राइट एट्रियम के पोर्शन में और एक लेफ्ट एट्रियम के पोर्शन में। ये जो आपको लोअर पोर्शन दिखाई दे रहा है जिसे हम वेंट्रिकल के नाम से जानते हैं, इसे भी जो होता है दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, राइट वेंट्रिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। तो इसे डिवाइड करने वाली वॉल को क्या कहते हैं? तो सबसे पहली बात कि अगर जो दो एट्रियम को डिवाइड करती है, तो देखो याद रखने का तरीका भी बहुत आसान है कि ये दो एट्रियम के बीच में है, तो इसके लिए जो भी लाइन अगर बीच में है तो उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है इंटर, और किसके बीच में है? एट्रियम के, तो इसके लिए हम कहते हैं इंटर एट्रियल वाल्व, ठीक है। ये किसके लिए, किससे डिवाइड होती है? इंटर एट्रियल वाल्व से जो होती है दो एट्रियम सेपरेट आउट हो जाते हैं। उसके बाद अगर हम वेंट्रिकल की बात करें तो वेंट्रिकल में भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो होती है एक वाल्व नजर आ रही है, ठीक है, जिसे आप कहते हो इंटरवेंट्रिकुलर वाल्व, यानी दो, अ, वेंट्रिकल के बीच में जो वाल्व प्रेजेंट है उसका नाम है इंटरवेंट्रिकुलर वाल्व। फिर बात आती है कि चलिए एट्रियम जो होता है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया, वेंट्रिकल जो होता है वो दो पार्ट में डिवाइड हो गया, लेकिन एट्रिया को वेंट्रिकल से सेपरेट करने के लिए भी तो आपको वाल्व चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये आपके लेफ्ट साइड की तरफ देखिए कि लेफ्ट साइड में जो ये वाल्व बनी हुई है, ठीक है, इसे हम इंटर।
एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व कहते हैं। लेकिन आगे आपको क्या लगाना होगा, लेफ्ट, क्योंकि लेफ्ट साइड में है इसीलिए। तो हम क्या कह सकते हैं, लेफ्ट इंटर एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व, या इसी को दूसरा नाम दिया जाता है बाइकस्पिड वाल्व। ठीक है, इसमें दो कस्प जो होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, दैट्स वाई इसे हम बाइकस्पिड वाल्व कहते हैं। दूसरी चीज, अगर हम राइट एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व की बात करते हैं तो इसे जो होता है ट्राइकस्पिड वाल्व जो होता है कहा जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से एट्रिया वेंट्रिकुलर से जो होती है क्या हो जाती है, सेपरेट आउट हो जाती है, और इस तरीके से ह्यूमंस के फोर चैम्बर्ड हार्ट का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि जैसे कि मैंने आपको बोला कि आपका जो ह्यूमन हार्ट है वो कम्प्लीटली मस्कुलराइज्ड है और स्पेशली थ्री टाइप्स ऑफ मसल्स से जो होती है ये बनी हुई है। तो थ्री टाइप्स ऑफ मसल्स कौन कौन सी हैं? तो सबसे पहले ये देखिए, अगर हम बात करें एट्रिया, ठीक है, तो इसे हम बोलते हैं एट्रियल सिंसाइशियम मसल। ठीक है, एट्रियल सिंसाइशियम, सिंसाइशियम का मतलब होता है वन लीड्स टू अनदर, ठीक है, एक के बाद दूसरा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, एक के बाद दूसरा, तो यहाँ पर कॉन्ट्रैक्शन की बात की जा रही है। ठीक है, क्योंकि आपका एट्रियल चैम्बर वो कॉन्ट्रैक्ट करता है फिर रिलैक्स करता है। ठीक है, उसके बाद दूसरा आपका चैम्बर आता है वेंट्रिकल सिंसाइशियम। ठीक है, तीसरी आपकी आती है एक्साइटेटरी मसल्स। एक्साइटेटरी मसल्स कौन कौन सी है? एक आपके एसए नोड होती है, दूसरी आपकी एवी नोड है, और तीसरी आपकी जो होती है पर्किनजे फाइबर है। तो आपको याद रखना है कि जो आपकी एट्रियल वेंट्रिकल मसल्स है ये कॉन्ट्रैक्टाइल मसल्स है, सिंसाइशियल मसल है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की प्रोसेस इसी में हो। ठीक है, लेकिन अगर हम एसए नोड, एवी नोड और पर्किनजे फाइबर्स की बात करते हैं, ये आपकी एक्साइटेटरी मसल्स हैं, ये कॉन्ट्रैक्टाइल इन नेचर नहीं होती, इसमें किसी भी तरीके का कॉन्ट्रैक्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से ये तीन टाइप्स ऑफ मसल्स से मिलकर बनी हुई है। अगर आप इस हार्ट को देख पा रहे हैं तो यहाँ पर जो आउटर मोस्ट लाइनिंग जो की गई है, तो आप देख रहे होंगे कि कहीं पे बहुत ही पतली लाइनिंग है, कहीं पे जो होती है थोड़ी सी यहाँ पर मोटी सी है, यानी थिकनेस जो होती है वो ज्यादा है। तो एक्चुअल में ये ड्राइंग में एरर नहीं है, ये इसके फंक्शन के बेसिस पे, क्योंकि हर चैम्बर का जो होता है प्रेशर वो चेंज होता है। अगर हम बात करें कि राइट एट्रियम में जो प्रेशर जनरेट होता है वो zero to four M M H G का प्रेशर जनरेट होता है, इसीलिए यहाँ पर जो थिकनेस है वो बहुत ही कम है।
लेकिन अगर हम लेफ्ट एट्रियम की प्रेशर की बात करते हैं तो इसका जो प्रेशर जाता है वो ज़ीरो टू सिक्स जाता है। तो इसीलिए as compare to right atrium ये थोड़ी सी थिक यहाँ पर दिखाई देती है। लेकिन जो आपकी एक्चुअल बॉडी का जो प्रेशर है, जिसे जब आप ब्लड प्रेशर चेक करवाने के लिए जाते हैं तो 120 twenty by eighty M M H G का जो प्रेशर आपको चेक करके मिलता है, तो वो प्रेशर जनरेट कौन करता है? आपका लेफ्ट वेंट्रिकल जनरेट करता है, यानी सबसे हाईएस्ट प्रेशर को ये वेयर करता है। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर आपको थिकनेस जो है वो ज्यादा दिखाई देती है। उसके बाद अगर हम राइट एट्रियम की बात करें तो यहाँ पर जो प्रेशर होता है वो 25 टू 30 एम एम एच जी का होता है। ठीक है, तो इसीलिए आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर जो चैम्बर्स है और जो ये थिकनेस है वो हर जगह पर वेरी कर रही है on the basis of pressure. तीसरी इंपॉर्टेंट चीज कि अगर हम बात कर रहे हैं कि जो आपका ह्यूमन हार्ट है, ठीक है, और उसकी जो आउटर मोस्ट जो लाइनिंग है, ठीक है, ये दो तरीके की वॉल से मिलकर बना हुआ है। एक सबसे आउटर मोस्ट वॉल है जिसे हम पेरिकार्डियम वॉल बोलते हैं। ये रिजिड होती है, फाइब्रस इन नेचर होती है। ठीक है, लेकिन अगर हम इनर वॉल की बात करें या इनर वॉल की बात करें तो इसे हम एपिकार्डियम कहते हैं। ये मूवेबल इन नेचर होती है। ठीक है, इसमें मूवमेंट्स देखे जाते हैं। तो अगर हम बात कर रहे हैं आउटर मोस्ट वॉल को, तो आउटर मोस्ट वॉल जो होती है फर्दर जो होती है दो लेयर्स में डिवाइड होती है। एक सबसे आउटर मोस्ट पेरिकार्डियम, उसके बाद जो होती है पेराइटल लेयर आती है। ठीक है, और आपको ध्यान देना होगा कि जो आउटर और इनर लेयर के बीच में, अगर सपोज कीजिए कि इसे अगर मैं ड्रॉ करती हूँ तो ये आपकी आउटर मोस्ट लेयर है, ठीक है, जिसको फर्दर जो होता है दो पार्ट में आपने डिवाइड किया। उसके बाद आपकी जो होती है इनर मोस्ट लेयर की जो होती है बात आती है। ठीक है, और इन दोनों आउटर और इनर के बीच में जो होता है एक स्पेस आपको दिखाई दे रहा है। इस स्पेस को हम पेरिकार्डियल स्पेस बोलते हैं और इस पेरिकार्डियल स्पेस के अंदर पेरिकार्डियल फ्लूइड जो होता है वो प्रेजेंट होता है। तो बात आती है इस पेरिकार्डियल फ्लूइड का फंक्शन क्या है, तो प्राइमरी फंक्शन इसका ल्यूब्रिकेशन का होता है, ताकि इन दोनों लेयर के बीच में किसी भी तरीके का फ्रिक्शन ना हो। और दूसरा फंक्शन यानी हम सेकेंडरी फंक्शन की बात करें तो इसका रोल होता है शॉक एब्जॉर्बेंस का, कि किसी भी तरीके का अगर प्रेशर मतलब आपके ह्यूमन हार्ट के ऊपर जनरेट हो रहा है तो वो उस प्रेशर को रोकता है।
ठीक है, तो ये पेरिकार्डियल फ्लूइड के रोल्स आपको ध्यान रखना है, प्राइमरी और सेकेंडरी दोनों। ठीक है, उसके बाद जो आपकी इनर मोस्ट लेयर है, इनर मोस्ट लेयर का नाम दिया गया है एपिकार्डियम। एपिकार्डियम को फर्दर थ्री लेयर्स में डिवाइड किया गया है। अगर हम बात करते हैं तो ये जो सबसे मतलब इनर में भी जो सबसे आउटर मोस्ट है उसे हम बोलते हैं एपिकार्डियम। जो मिडिल लेयर होती है उसे हम कहते हैं मायोकार्डियम, और जो इनर मोस्ट लेयर होगी उसे हम कहेंगे एंडोकार्डियम। इसके, इसके ऊपर जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सीक्वेंस में अरेंज करने के लिए पूछे जाते हैं, तो इसीलिए आपको इसकी सीक्वेंस जो होती है वो पता होनी चाहिए। ठीक है, फिर अगर हम बात करें कि जैसे आपकी जो हार्ट बीट जनरेट हो रही है, ठीक है, तो हार्ट बीट में हमेशा रोल जो होता है सबसे पहला रोल एक्साइटेटरी मसल्स का आता है। तो एक्साइटेटरी मसल्स की अगर हम बात करें, जैसे कि हम ऐसे नोड जिसे पेसमेकर ऑफ हार्ट बोला जाता है, ठीक है, और जिसके बेसिस पे आपकी हार्ट बीट जनरेट होती है क्योंकि ये हार्ट बीट को इनिशिएट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर बात आती है कि जो ये ऐसे नोड की लोकेशन है ये आपके राइट एट्रियम में लेटरल साइड में, ये जो आपका सुपीरियर वेना कावा है, ठीक है, सुपीरियर वेना कावा के लेटरल साइड में ये प्रेजेंट होती है। उसी तरीके से जो आपकी सेकेंड एक्साइटेटरी मसल है एवी नोड, एवी नोड की लोकेशन भी जो होती है वो राइट एट्रियम है, बट वो कहाँ पर प्रेजेंट है, near by inter atrial valve. ठीक है, और ये जो एसए नोड और एवी नोड आपस में जो होती है कुछ फाइबर या कुछ फाइब्रस बंडल के थ्रू जो होती है अटैच्ड होती है, वो आपको नाम याद रखना होगा कि एसए नोड एवी नोड तीन बंडल से जो होती है वो अटैच्ड होती है। जो एंटीरियर मोस्ट है उसका नाम है बैचमैन्स बंडल। ठीक है, जो मिडल वाली है, मिडल वाली को जो होता है वैंकबैक बंडल बोला जाता है, और जो पोस्टीरियर है वो थोरियल है। ठीक है, जो आपकी हार्ट बीट है, हम कहते हैं ना कि 72 टाइम्स पर मिनट जो होती है आपकी हार्ट बीट डेवलप होती है, तो वो 72 टाइम्स पर मिनट कैसे डेवलप हो रही है, वो ऐसे नोड की एक्टिविटी के बेसिस पे। जबकि अगर हम एवी नोड की बीट की बात करें तो वो 42 टाइम्स पर मिनट जो होता है बीट करता है, जबकि पर्किंजे फाइबर और ज्यादा स्लोली जो होता है बीटिंग देता है, ये 15 टू 20 टाइम्स पर मिनट जो होता है बीट करता है। ठीक है, तो ये सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। अब आ जाते हैं बात पे कि आपका जो ह्यूमन हार्ट की जो फिजियोलॉजी है, स्पेशली कि हार्ट का जो फंक्शन है वो पंपिंग ऑफ ब्लड के लिए।
ठीक है, तो पंपिंग ऑफ ब्लड में आपको पता होगा, एक चीज आप पहले क्लियर करना है कि आपके पास जो होती है बॉडी अगर कोई भी तरीके का एक्ट परफॉर्म कर रही है, ठीक है, तो एक्ट परफॉर्म करने के लिए आपको एनर्जी चाहिए और एनर्जी के लिए आपको ग्लूकोज को ब्रेक करना होता है और ग्लूकोज ब्रेक होके फाइनली कार्बन डाइऑक्साइड में जो होता है कन्वर्ट होता है। ठीक है, तो उस कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी कौन करता है? आपका ब्लड कैरी करता है। ठीक है, और जहां पर आपकी सेल्स कोई एक्ट परफॉर्म कर रही है उसे सफिशिएंट अमाउंट में ऑक्सीजन चाहिए, वो ऑक्सीजन की सप्लाई भी कौन कर रहा है? आपका ब्लड कर रहा है। ठीक है, तो बात आती है कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने वाली जो ब्लड वेसल है उसे हम आर्टरी के नाम से जानते हैं और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करने वाली जो ब्लड वेसल है उसे हम वेन्स के नाम से जानते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पर जब हम हार्ट की बात करेंगे तो यहाँ पर एक्सेप्शनल केस आपको देखने मिलेगा पल्मोनरी वेन और पल्मोनरी आर्टरी के फॉर्म में। ठीक है, तो ये एक एक्सेप्शन है। क्या एक्सेप्शन है, चलिए हम डिस्कस करते हैं। आ, सबसे पहले आप इस चीज को समझिए कि आपकी बॉडी में से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो होता है कैरी करने का काम, अगर मैं आपके ब्रेन से, आपके फेस से, नेक से अगर डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी किया जाता है तो कैरी करके कौन लेकर आता है? कैरी कर कर लेकर आता है सुपीरियर वेना कावा। वर्ड है ना वेन, वेना आ गया है तो वेना से वेन, सुपीरियर वेना कावा ने आपके अपर मोस्ट रीजन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी किया और कैरी करने के बाद कहां पर आके फोन किया? उन्होंने जो होता है राइट एट्रियम में डाल दिया। ठीक, बिल्कुल उसी तरीके से आपके लेग्स पोर्शन से यानी लोअर पोर्शन से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है वो कौन करता है? आपका इंफीरियर वेना कावा। ठीक है, inferior vena cava lower portion से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर कर लेकर आता है और कहां पर डाल देता है? राइट एट्रियम में। यानी इनिशियली जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया वो कहां पर आया? राइट एट्रियम में। अब राइट एट्रियम से ये ब्लड कहां पर मूव करता है? आपके राइट वेंट्रिकल में। ठीक है, राइट वेंट्रिकल से इसे लेकर जाती है, यानी इसी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करते हुए लेकर जाती है आपकी पल्मोनरी आर्टरी। ठीक है, पल्मोनरी आर्टरी यहाँ से कैरी करेगी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को। देखिए, ये मैंने अभी अभी आपको बोला था कि आर्टरी का फंक्शन होता है कि वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करे, लेकिन यहाँ पर पल्मोनरी आर्टरी क्या कर रही है? तो ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर रही है, तो ये एक एक्सेप्शन है। ठीक है, तो ये इसने क्या किया, राइट एट्रियम से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी कर कर कहाँ ले गई? लंग्स के पास। ठीक है, फिर लंग्स ने क्या किया? फिल्टर किया। क्या फिल्टर किया? कार्बन डाइऑक्साइड को रिमूव किया और उसके अंदर जो ब्लड था, ब्लड के अंदर जो होता है ऑक्सीजन की सप्लाई कर।
ठीक है, अब वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया। अब जब ऑक्सीजनेटेड ब्लड हो गया तो उस ब्लड को कौन लेकर आया? यहाँ से पल्मोनरी वेन जो होती है लंग से ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करके कहाँ पर लेकर आती है? लेफ्ट एट्रियम के पोर्शन, ठीक है। फिर इस लेफ्ट एट्रियम से वो ब्लड कहाँ पर जाता है? लेफ्ट वेंट्रिकल में, ठीक है। तो अब आप समझिएगा कि जो मैक्सिमम होल्डिंग कैपेसिटी होती है, अगर हम नॉर्मल पर्सन की बात कर रहे हैं, ठीक है, उसकी मतलब हम एथलीट्स तो है नहीं, हम नॉर्मल है, तो नॉर्मल पर्सन की अगर हम बात करें तो जो वो आप मान लीजिए कि जो आपका लेफ्ट वेंट्रिकल है वो बलून है, ठीक है, और बलून के अंदर आप पानी यानी यानी यहाँ पर ब्लड को फिल कर रहे हैं, तो इसकी मैक्सिमम जो मतलब होल्डिंग कैपेसिटी है, ठीक है, तो अगर नॉर्मल पर्सन की बात करेंगे तो यहाँ पर 120 टू 140 ml ब्लड को ये कैरी कर सकता है, ठीक है। लेकिन एथलीट्स की बात की जाए तो यहाँ पर मैक्सिमम जो होती है वो 200 ml जा जाता है, ठीक है, 200 टू 220 जो होता है ml वेरी कर सकता है एथलीट्स के केस में, ठीक है। इसी को हम ADV वैल्यू भी कहते हैं, एंड ऑफ डायस्टोलिक वॉल्यूम, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कि जो आपका ये जैसे ही इसमें ब्लड की फिलिंग हो गई, अब फिलिंग के बाद यहाँ पर प्रेशर जनरेट करता है। आप खुद सोचिए कि ये बलून है, बलून को आपने ऊपर से जो होता है टाइटली बंद कर रखा है, तो इसको बंद किसने कर रखा है? इसे बंद कर रखा है यहाँ पर आपकी वाल्व है, ठीक है। ये बाइकस्पिड वाल्व जो होती है बंद हो चुकी है। अगर ये बंद हो चुकी है तो जाहिर सी बात है यहाँ से पानी एट्रियम में जो होता है, यानी यहाँ से ब्लड जो होता है एट्रियम में मूव नहीं करेगा, ठीक। प्लस अगर आप देख रहे हैं कि ये आयोटा है, ठीक है, और ये आयोटा में भी सेमी ल्यूनर वाल्व प्रेजेंट होते हैं और वो वाल्व एक ऑप्टिमम प्रेशर पे ओपन होता है, ठीक है। अब यहाँ पर आप प्रेशर जो होता है जनरेट करेंगे जीरो से लेकर टेन, ट्वेंटी, फिर ऐसे जो होता है वो सिक्सटी, देन एट्टी, ठीक है। तो एट्टी तक जो होता है ये रीच किया। अब क्या हुआ कि इसके बाद भी ये प्रेशर तो बढ़ता जा रहा है लेकिन वॉल्यूम में चेंजेस नहीं दिखाई दे रहे हैं। अगर वो 120 इनिशियल लेवल पे था तो वो 120 ही रहा। तो इसे हम आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, ठीक है, क्योंकि प्रेशर है, कॉन्ट्रैक्शन लीड कर रहा है, उसके बाद भी जो होता है ब्लड का वॉल्यूम उतना ही, इसीलिए हम इसे टर्म देते हैं आइसोवॉल्यूमिक कॉन्ट्रैक्शन। उसके बाद 100 एम एम एच जी पर ठीक है, सॉरी 80 एम एम एच जी पर ये सेमी ल्यूनर वाल्व जो होता है ओपन हो जाता है और ओपन होने की बेसिस पे ये सडनली, क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन बना हुआ है, सडनली जो होता है ये वाल्व सेमी ल्यूनर वाल्व आयोटा का ओपन हो गया, जिससे ब्लड जो होता है बहुत फास्ट वे में मूव करता है आपकी बॉडी में आयोटा के थ्रू। और ये कौन सा ब्लड है? ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। और इसी आयोटा से आपके अपर सरफेस पे यानी हेड, ब्रेन और जो होता है आपके फेस पे, नेक पे यहाँ पर जाएगा। और इसी आयोटा के थ्रू जो होता है ये लोअर पोर्शन को भी ब्लड की सप्लाई की जाती है। ठीक है, तो इसको अगर हम समझें कि आपका सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा, इन्होंने क्या किया, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी किया। इसमें फोर कहाँ पर किया, इन्होंने जो होता है राइट एट्रियम में डाला। फिर राइट एट्रियम से यही डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है कहाँ पर गया, आपके राइट वेंट्रिकल में। राइट वेंट्रिकल से ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है कहाँ गया, आपके लंग्स में। किसके थ्रू गया, पल्मोनरी आर्टरी के थ्रू। ठीक है, फिर ये लंग्स से आपके लेफ्ट एट्रियम में ब्लड आया। कौन सा ब्लड था, ऑक्सीजनेटेड ब्लड। किसने लेकर आया, पल्मोनरी वेन ने। ठीक है, फिर इसी लेफ्ट एट्रियम से ये ब्लड जो होता है कहाँ पर आया, आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में आया। लेफ्ट वेंट्रिकल से यही ऑक्सीजनेटेड ब्लड अगेन जो होता है किसको सप्लाई कर दिया गया, बॉडी। ठीक है, और इसी बॉडी से जो होती है ये इंफीरियर और सुपीरियर वेना कावा ने डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को भी रिसीव किया था। तो आप देख रहे हैं कि बॉडी से ही मतलब सारी चीजें जो होती है वो सर्कुलेटरी मोशन में जो होती है वो मूव कर रही है। ठीक है, तो इसीलिए ये बात बोली जाती है। और ब्लड वेसल्स के थ्रू जो होती है यहाँ पर ब्लड का मूवमेंट होता है, डायरेक्ट ब्लड का आपके टिश्यू के साथ कनेक्शन नहीं होता है। इसीलिए ह्यूमन के ब्लड सर्कुलेशन मैकेनिज्म को क्लोज सर्कुलेटरी मैकेनिज्म कहा जाता है। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छे से समझ आई होगी, उसकी एनाटॉमी, उसकी फिजियोलॉजी और पंपिंग ऑफ हार्ट को आपने अच्छे से समझा होगा। अब Cardiac Physiology का जो एक्साइटेशन है वो नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे। Thank you.